और माश्टर साब नमस्ते नमस्ते आईए तसरीफ रखिए और बताईए आने में कोई तकलीफ तो नहीं हुई आपको अरे नहीं नहीं विल्कुल तकलीफ नहीं हुई और बताईए क्या लेंगे आप जी वैसे तो भगवान का दिया हुआ सब कुछ है लेकिन आप पूछी रहें तो पचास तोला सोना एक बियम डवलू एक बंगला और और तिन्चार गायभैस दे दीजेगा अरे सर्मा जी मैं नास्ते की बात कर रहा हूँ नास्ते में क्या लेंगे आप ओ अच्छा अच्छा नास्ते में कुछ भी कुछ भी चलेगा अरे मास्टर जी ये सब तो चलता रहेगा आप जरा लड़की को बुलाईए हाँ हाँ क्यों नहीं अजी सुनती हो जराब बीटिया को भेजना बेटा आपका क्या नाम है जी मेरा नाम हगनी है क्या हगनी ये कैसा नाम है भाई अरे सर्मा जी इसका कहने का मतलब है गजनी गजनी नाम है इसका ओ अच्छा अच्छा गजनी बहुत प्यारा नाम है बहुत प्यारा और बेटा आप क्या-क्या बना लेती हो मचूतिया आराम से बना लेती हू अरे इसका कहने का मतलब है गुजिया बहुत अच्छा बना लेती है भगवान जाने कैसी लड़की है गजनी को हगनी बोल रही है और गुजिया को चूतिया बोल रही है गजनी बेटा आपको कुछ सवाल पूछना है तो पूछो हमारा बेटा बेचू यहीं बईठा है देखो कईसे सर्मार आएगा धाकई का हाँ हाँ पूछिये ना आप कौन से ब्रांड की चड़ी पहनते हैं बहुती फणनी कोस्षन बेटा बहुती फणनी कोस्षन एक मिनट अंकल एप आप आइदर सुनो हम तो चड़ी पहनते ही नहीं है कौन सा ब्रांड बताएं इसको हमसे क्या पूछ रहे हो बे हमें क्या पता हम कौन सा चड़ी पहन के घूमते हैं देखिए आइसा है बचपन से हमें ब्रांडेड चीजों को सौक रहा है हमारे पिता जी सेमसंग की चड़ी इस्तमाल करते हैं और हम नोकिया की बिल्कुल ब्रांडेड क्या बेहुदव वाली बात कर रहे है यार सेमसंग और नोकिया कब से चड़ी बनाने लगे पढ़े लिखे गवार हो क्या अवे साले जबान चमाल के बात कर हमें भी कोई सौक नहीं है इस हगनी से साधी करने का इनने हमारी बेटी को हगनी कैसे बोला आरे माप करना गुस्से में थोड़ा इधर दर होया आता है कभी कभी प्रुको अभी निकालते हैं तुम्हारे अंदर का गुस्सा च चप च चप च normal Fourth अवे साले के बाख साभा निक डोल करोो अपना तुम्हारे इस का युम्हारे अतीप